Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं नॉन रेंज टॉपिक से। तो इस टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि ये टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट है। रीज़न बीइंग, अगर आप स्पेशली आप मैथमेटिकल बैकग्राउंड से नहीं हैं या फिर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से नहीं हैं, मैं कहूँगा अगर आप इन दोनों ही बैकग्राउंड से नहीं तो हो सकता है थोड़ी बहुत डिफिकल्टी आए इस टॉपिक को समझने में, बट मैं तब भी कहूँगा इसको बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तभी आपको समझ में आएगा कि टाइम स्टैम्प फील्ड की इंपॉर्टेंस क्या है। तो इस लेक्चर को इसलिए बहुत ध्यान से समझिएगा। अगर नहीं समझ आता तो एक दो बार फिर से देखिएगा, आपको मैं बता रहा हूँ आपको समझ में आ जाएगा। बट इस पर अगर आप कंप्यूटर साइंस बैकग्राउंड से हैं और मैथमेटिक्स का आपका एक टॉपिक रहा रह चुका है, मैथमेटिक्स आप पढ़ चुके हैं, तो आपको ये समझने में आसानी होगी क्योंकि इसमें परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का थोड़ा बहुत यूज़ रहेगा कैलकुलेशन को समझने के लिए, वो ज़रूरी है, तभी आपको चीज़ें थोड़ी अच्छे से समझ में आएंगी। तो आइए शुरू करते हैं। तो अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा है वो ये पढ़ा है कि हम लोग नॉन्स के थ्रू क्या कर पाते हैं, जनरेट कर पाते हैं डिफरेंट हैशेस। मतलब जितने हमारे पास नॉन्स होंगे उतने ही हम क्या कर सकते हैं, हैश को जनरेट कर सकते हैं। तो माइनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी यही होती है कि उसको एक मैथमेटिकल प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है, जिसके लिए वो क्या करता है, डिफरेंट डिफरेंट नॉन्स प्रोड्यूस करता है, जिसके थ्रू वो क्या जनरेट कर पाता है, डिफरेंट डिफरेंट हैशेज जनरेट कर पाता है। और जो हैश टारगेट के नीचे पहुंच जाता है वो माइनर क्या होता है, माइनर वो विनर होता है और उसको रिवॉर्ड दिया जाता है। बट इसमें जो एक ध्यान देने वाली इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि हम नॉन्स की हेल्प से ही हैश प्रोड्यूस कर रहे हैं और जो हमारा नॉन्स है वो एक फाइनाइट नंबर है जो कि एक 32 बिट नंबर है। अगर एक नॉन्स हमारा एक 32 बिट नंबर है तो अगर मैं बात करूं कि नॉन्स कितनी रेंज तक है, मतलब अगर कितने नंबर ये प्रोड्यूस कर सकता है हमारा नॉन्स, तो वो होगा अप्रॉक्सीमेटली 4 बिलियन नंबर्स। ये अगर कैसे आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप प्लीज़ बाइनरी नंबर के कुछ वीडियोस देख लीजिए, यूट्यूब पे होंगे या फिर आप कहीं से पढ़ लीजिए, आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि मैंने ऐसा क्यों लिखा है। बट अगर आपको मैं मोटा मोटा बताऊं तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें समझने की वो ये है कि हमारे जो नॉन्स हैं वो टोटल कितने हैं, 4 बिलियंस हैं, मतलब कि हम 4 बिलियन नंबर नॉन्स में डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा नॉन्स प्रोड्यूस नहीं हो सकते। अगर 4 बिलियन जैसी ही वो लिमिट रीच करेगी हमें फिर से जीरो से स्टार्ट करना पड़ जाएगा। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और अगर नॉन्स 4 बिलियन है तो जितने नॉन्स होंगे उतने ही हम क्या कर पाएंगे, प्रोड्यूस हैशेज प्रोड्यूस कर पाएंगे, क्योंकि हम नॉन्स चेंज करेंगे तो हमें डिफरेंट हैशेज मिलेंगे। तो मतलब 4 बिलियन हैशेज ही हम प्रोड्यूस कर सकते हैं with the help of 4 billion nonce. ठीक है, ये चीज़ समझ में आ गई होगी I believe. अब दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ समझते हैं और वो ये है कि हमने शाह 256 एल्गोरिथम में देखा था कि किस तरह से शाह 256 हमारी 64 कैरेक्टर्स की हेक्साडेसिमल, जहां पे हर एक कैरेक्टर हेक्साडेसिमल नंबर को रिप्रेजेंट करता है, प्रोड्यूस करता है। तो इससे ये पता चलता है कि हर एक कैरेक्टर पे कितनी पॉसिबिलिटीज हैं हमें नंबर लिखने की, 16, राइट। क्यों 16? क्योंकि ये हेक्साडेसिमल नंबर है और हम 0 से लेके पूरा पूरा ई सॉरी एफ तक जा सकते हैं। तो हमारे पास कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 16। यहाँ पे भी कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 16। यहाँ पे भी कितनी पॉसिबिलिटीज हैं, 16। तो अगर मैं पूछूं कि टोटल कितने नंबर्स मतलब ये S H A two fifty six से प्रोड्यूस किए जा सकते हैं, तो वो होंगे अप्रोक्सीमेटली आपके ten power seventy seven. I hope ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। यहाँ पे मैं बता दूं परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन का यूज हुआ है। अगर आपको ये चीज़ नहीं समझ में आई है तो कोई घबराने की बात नहीं है, इतना बस समझ लीजिए कि यहाँ पे टेन पावर सेवेंटी सेवन जो नंबर है, इतने नंबर ऑफ मतलब हमारे हैशेस प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। क्योंकि भाई S H A two fifty six का काम ही क्या है, हैश प्रोड्यूस करना। जो भी हम डेटा डालते हैं, जो भी हम नॉन्स डालते हैं, उसके थ्रू वो क्या प्रोड्यूस करती है, हैश प्रोड्यूस करती है, राइट। ओके, अब आते हैं अपने कॉन्सेप्ट पे जो कि हमें समझने वाली बात है। तो ध्यान देने वाली बात है कि हमारे पास total number of valid hashes कितने प्रोड्यूस हुए, टेन पावर सेवेंटी सेवन, जो हमने अपनी पिछली स्लाइड में देखा। अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ नॉन्स जो हम प्रोड्यूस कर सकते हैं वो है four into ten power nine, जो कि है हमारे फोर बिलियन। मतलब एक माइनर सिर्फ और सिर्फ फोर बिलियन हैशेस ही जनरेट कर सकता है अपने एंड से। बट प्रॉब्लम वाली बात क्या है कि हमारा जो S H A two fifty six है वो कम से कम टेन पावर सेवेंटी सेवन हैशेस दे सकता है। इसका मतलब समझ में आ रहा है आपको? इसका मतलब ये है कि हमें टेन पावर सेवेंटी सेवन में से कोई हमारा हैश होगा जो कि हमें रिवॉर्ड दिलाएगा। बट हमारे पास इतने नॉन्स ही नहीं है कि हम टेन पावर सेवेंटी सेवन हैशेस तक पहुंच सके। मतलब कि हमारा जो ये टेन पावर सेवेंटी सेवन नंबर है ये बहुत ज़्यादा बड़ा है हमारे four into ten power nine से, हद से ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि टेन पावर सेवेंटी सेवन है और ये टेन पावर नाइन है। अगर आप फोर हटा भी देते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ये नंबर बहुत बड़ा है। आई होप ये चीज़ आपको समझ आएगी मैं यहाँ पे क्या बता रहा हूँ। अगर नहीं समझ आई तो नेक्स्ट स्लाइड में आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी मैं क्या कह रहा हूँ। इससे बस इतना समझ लीजिए कि आपके पास इतना नॉन्स ही नहीं है कि आप जनरेट कर सकें अपने वैलिड हैश को। ये कैसे, नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। अगर आप इस तरह से समझेंगे तो आपको शायद समझ में आए। हमारे पास ये नॉन्स है, राइट। हमारे पास नॉन्स लेट से ये हमारे फोर बिलियन नॉन्स है और ये हमारे टोटल नंबर ऑफ हैशेज हैं। अब इस टोटल नंबर ऑफ हैशेज में हमारा कहीं ना कहीं कोई एक ऐसा हैश होगा जो हमें टारगेट को रीच करने में हेल्प करेगा, राइट। ऐसा तो है नहीं कि हम टोटल नंबर ऑफ हैशेज में कहीं पे भी कोई भी नॉन्स जनरेट करें और कोई भी हैश से हमारा आंसर आ जाएगा, ऐसा तो होता नहीं है। हमने अपने नॉन्स वाले वीडियो में देखा भी था कि हम नॉन्स के थ्रू क्या करते हैं, एक पर्टिकुलर हैश जनरेट करते हैं और अगर वो टारगेट के नीचे पहुंच जाता है तभी हम कहते हैं कि ओके हमने रिवॉर्ड जीत लिया है, हमने ब्लॉक को माइन कर लिया है। बट अगर आप ध्यान से देखेंगे तो हमारे नॉन्स तो इतने है ही नहीं कि वो इतने हैश को जनरेट कर पाए। मतलब अगर मान लेते हैं कि अगर ये एक नॉन्स कोई माइनर ने जनरेट किया तो हो सकता है हमें ये हैश मिल जाए, हो सकता है हमें ये हैश मिल जाए, हो सकता है हमें इससे ये मिल जाए, इससे ये मिल जाए, इससे ये मिल जाए। मतलब इस तरह से मैं बता रहा हूँ, ये ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही हो, हो सकता है कहीं से भी कहीं पे भी ये लीड कर दे, हो सकता है इससे हमें ऐसे मिल जाए। बट ये जो रिमेनिंग हैशेज हैं इसको तो हमने चेक ही नहीं किया, राइट। अगर हमने इसको चेक ही नहीं किया, हो सकता है कि जितने हमने नॉन्स से ये हैश जनरेट किए ये हमारे आंसर हो ही नहीं, हमारे आंसर कहाँ पे हो, वो यहाँ पे हो। अब क्या होगा, अब आई थिंक आपको समझ में आया होगा मैं क्या कह रहा हूँ, क्योंकि ये टेन पावर सेवेंटी सेवन है और ये फोर बिलियन है जो कि बहुत ही कम है, टेन पावर नाइन के अराउंड है। वो इतने ये सारे हैशेस को तो कभी प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएगा। जब वो ये सारे हैशेज ही नहीं प्रोड्यूस कर पाएगा तो हमें क्या पता कि हमारा जो आंसर वो यहाँ पे ही हो, तो हम कभी ये वाले हैश प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे, हमारा कभी रिवॉर्ड आएगा नहीं, राइट। अब ये वाली बात हो गई दिक्कत वाली, राइट। ओके, तो अगर मैं इसका एक कैलकुलेशन और आगे लेके चलूँ एक स्टेप, तो एक स्टेप आगे और लेके हम ये देख सकते हैं कि हमारा एक जो एक मॉडेस्ट माइनर होता है, वो एक मॉडेस्ट माइन होती है, वो ten power eight hashes generate कर सकती है एक सेकंड में। मतलब कि अगर वो ten power eight hashes generate करी, इसका सिंपल सा मतलब है कि वो ten power eight nonces generate कर रही है, राइट, क्योंकि नॉन्स के थ्रू ही हैश जनरेट होता है। तो अगर हम ten power eight nonces generate करते नॉन्स जनरेट करते हैं एक सेकंड में, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई four power four into ten power nine nonce कितनी देर में जनरेट होंगे, तो आप देखेंगे कि 40 सेकंड में ही हमारे सारे नॉन्स एग्जॉस्ट हो जाएंगे। मतलब माइनर ने यहाँ पे शुरू किया, 40 सेकंड हुए, नॉन्स खत्म हो गया, और वो और ये जो हमारे रिमेनिंग थे इसको अभी चेक ही नहीं कर पाए माइनर तो यहाँ पे कहीं हमारे रिवॉर्ड इसमें तो नहीं था। तो ये वाली बात हो जाएगी दिक्कत वाली। ये कुछ इसी तरह से कैलकुलेशन है कि अगर पाँच रुपए में दस किलो आलू मिलता है तो भाई दस रुपए में कितने किलो आलू मिलेगा, ये उसी तरह की यहाँ पे कैलकुलेशन है मैथ्स की। ओके, तो इसको आप समझ लेंगे, थोड़ा कॉपी पेन लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। यूनिटरी मेथड का आप यूज कर सकते हैं। ओके, तो अब ये वाली बात होगी प्रॉब्लम वाली। तो अब इस पर्टिकुलर टाइम पे अगर हमारे सारे नॉन्स एग्जॉस्ट हो गए तो माइनर्स भाई कभी टारगेट को हिट नहीं कर पाएंगे, तो वो करेंगे क्या? इसका आंसर है हमारे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि है टाइम स्टैम्प। इसीलिए टाइम स्टैम्प फील्ड का इंट्रोड्यूस इंट्रोडक्शन हमारे ब्लॉक में किया गया था, जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आया होगा। और अगर आपको कभी कोई दिक्कत आ रही है तो आप प्लीज़ उसे कमेंट करिए, मैं डेफिनेटली उसको आंसर करूंगा, सॉल्व करने की आपकी पूरे डाउट्स कोशिश करूंगा। तब तक के लिए बाय बाय, और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। Okay, bye bye.